भारतीय नौसेना तीन महीने पहले हाईजैक हुए जहाज़ को बचाने की कोशिश कर रही है। इस बीच सोमालिया के समुद्री लुटेरों ने नेवी पर फायरिंग की। भारतीय नौसेना ने इसका एक वीडियो शेयर किया है। नौसेना ने कहा कि 14 दिसंबर को भी समुद्री लुटेरों ने माल्टा के जहाज़ एम वी रोएन को हाईजैक कर लिया था। वो इस जहाज़ का इस्तेमाल समुद्र में डकैती करने के लिए कर रहे थे। 15 मार्च को हमारा एक चौपर जहाज़ को बचाने के लिए उसके करीब पहुँचा। इसके फ़ौरन बाद समुद्री लुटेरों ने चौपर पर फायरिंग शुरू कर दी। फ़िलहाल हम सेल्फ डिफेंस में कार्रवाई कर रहे हैं। लुटेरों से सरेंडर करने को कहा गया है। साथ ही उनसे बंधक बनाए गए क्रू मेंबर्स को आज़ाद करने के लिए भी कहा गया है। क्रू मेंबर्स की संख्या की जानकारी नहीं है।